क्वेशन है यदि किसी घान का विकर्ण एक सेंटीमीटर हो तो उसका एक किनारा बताएं उसका एक किनारा बता यानि की भूजा क्या मतलब यह है कि घान का किनारा पूछ रहा है घान का विकर्ण का फॉर्मूला आप लोगो पता होना चाहिए घान का विकर्ण अगर आप जानते हो तो आपके लिए क्वेश्चन असान है लिए घान का विकर्ण का फॉर्मूला में लिखवाध रहा हुए कि तो नमर बना रहा है आप आप ये रहेखे जी घान का विकर्ण इस फॉर्मूला को आप लोग लिखे लिए क्वेश्याग बनाएंगे क्या होगा अब हुआ हुआ है इसी फॉर्मुला क्या धाल पर क्वेशन देखें क्या गाता यदि किसी घंड का विकर्ण एक सेंटीमीटर लिख लिए यहां पर घंड का विकर्ण गान का विकर्ण दिया हुआ है गानी कितना हुआ है एक सेंटीमीटर तो गान का विकर्ण आपरू को यहां रख दो इस फॉर्मुला को लिख लिजेगा और याद कर लिजेगा गान का विकर्ण फॉर्मुला क्या आप बताए तुझे राग पुरूट नर्चिरी गुने भूजा अब बताए विकर्ण कितना है एक्स सेंटीमीटर यहां लिख दीजे अरुठीरी इन्टू कि आपको मैं एक्स का माल निकालते से मैं कितना वर बताया हूं जब कोई नमबर जब गुना करें तो दूसरे तरह अब जब उसको ट्रांस्पोस करेंगे बेजेंगे तो क्या होता है बहार करेगा तो यहां पे हो जागा भूजा बराबर इस निप्लाइग एक्स बट्टा रूट त्री क्या होजागा भूजा बराबर एक्स बट्टा रूट त्री सेंटिमेट जो आंसर मिला लिजे गलों देखे लिजे गलों सेंग एएस सार लेक्रीजे अ कि अब चलिए है वाइप का यह हमने बना लिये ना हाइप का भी अब हम बनाने जा रहा हैं किसी गहन के एक किनारा एवं विकर्ण का लंबाई कानुपाद कि लंबाई कानुपाद क्या है किसी गहन का एक किनारा और विकर्ण के लंबाई कानुपाद क्या है तो तहले तो जो दिया गया है उससे आप लिखो कि आफाएप कर भी पाइव का बी गहन का किनारा को झाल है कि किसी यूर्ण के किनारा है इसका अनुपात क्या होगा अनुपात तो आप पढ़े हो के रेशियो कैसे हम डिनोट करते है इस टू बी कहने का मतलब अगर रफ्लेक्शन में ए भाई बी लिखा है तो इसी को हम ऐसे लिख दें यहां पे फोर बाई फाइब लिखा है इसको हम रेशियो में कैसे लिख देंगे बाबू और इस्टू फाइब यह नुपात का मतलब आपको समझ में आ गया है अब जो जो कि माना की घं का किनारा गौन का किनारा किनारे दिया जी मानले ते घं किनारा ए मीटर और देशिए घं किनारा ए मीटर फिर उसके बद क्या है बिकण के लंबायो का लुपात घं का फवर्मुला आपको पता है क्या होता है गान का कर ऑं prosecution हम जोike रूतली इन्टू भूजा अब इस् ही को क्या की जिए कि ड्लक्षन अन्रोफाइं किनारी आझ हम सबस्याइफ और विकर्ण के लंभायों का नुका उस फूंति इंग जह उसके का इसका मतलब यहीग से लिग थीजिए प्रश्णानुरसार लिग दियुए इसका मतलब यहीद कर रहा है मुस्तिके अधार पर चल रहे हैं अनुपात हमको बताना है क्या बताना है बाबू किसका अनुपात बताना है घौन का किनारा और क्या बताना है घौन का विकर्ण फोगान का जब किनारा का मतलब होता है जी भूजा बूजा यहां पे यह होगा ना किनारा जो माने है वो क्या है तो अब हम यहां पर लिए रूट थीरी इंटू ए जरह ध्यान से देखना आप लो यह यहां भी है यहां भी है हम इस ए को काट देंगे यहां क्या बचा वान ऊपर नीचे क्या बचा रूट थीरी अब इसको अनुपात में लिखना होगा कैसे आंसर है क्या आप्षण में दिख रहा है कौन सा ओप्षण है कि टू नंबर आप्षण है सेके नंबर आप्षण लिख लिखेंगे इसे कॉपी में आंसर लिजा लिजेगा कि अगा तो निम्र कोश्चन को कहता है एक दो मीटर लंबी भूजा वाले घं में से मतलब दो मीटर लंबी भूजा वाले घं में से एक मीटर लंबी भूजा का घं कात लिया गया है एक मीटर लंबी भूजा का घं कात लिया गया है घं का सिस आयतन घं मीटर में निम्लिकितने से कौन सा हो बात को समझी को इतना बरा घ्वान का पनीर जिसे माली जी की पनीर को आप लोग खाते हैं नहीं खाते हैं कि इतना लोग चटोड होता है पनीर बनने से पहले प्रसक्का के खाते हैं कर से हम पनीर का चटोड हैं अब इसमेंसे हम इतना काट के निकाल जाएगा जब उतना कम हो जाएगा जो उसका आयताना आपको बताना है जो बच गया उसका आयतन बताना तो उसका आयतन कैसे बनाएगा सबसे पहले तो गहन का बूजा जो दिया है वह गहन एक दो मीटर लंबी भूजा वाले गहन का बूजा कितना होगा जी जिसका बूजा लिजाज 2 मीटर जो इस गहन का आयतन क्या होगा बताई तो गहन का आयतन फर्मुलाहतै वह मुजा क्यूब क्या प्रमुलाहता है गहन का आयतन है वहां B Queen यानिकि दो का आपको क्यूग करना है दो वास्य की दूदूने चार्चाण में आठ मीटर क्यूग हो गया ना कि एक और गहान का भूजा है उसमें से एक मीटर भूजा वाला घ्राड काठके निकालके साईड कर देना है तो भाई घ्वान का भूजा भी रेकना है आपका बनेगा घ्वान का भूजा एक मीटर अब आपको इसका आयतन का है घ्वान का आयतन का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है क्यों क्यूब को तो क्या रिज़ड आएगा ना तेनि वानी मीटर क्या क्यूब निकाल दिया गया क्या क्या गोला है घ्वां ने इक होगा तो गहान का से साइतन क्या होगा है जो बार का गहान है उसे छोटा प्रम को घटा लेंगे इसमध्म में यह रहे ना है तो यह यह ट मैंने जा तो किपना ज़ेगा शेव बीमिटर क्यूब सभी लोगों समझेंबें आ गया है रहे तो लिखेंजय करने झाल झाल